धोनी को गलत धंग से आर्थिक छती पहुंचाया है धोनी जी को अप्रोच किया राची में और बताया कि हम आपके नाम से क्रिकेट एकडेमिक खोलेंगे यह दोनी के मित्र थे शुरू में धोनी के साथ काम करते थे और रंजी क्रिकेट प्लेयर भी रहे हुए धोनी को गलत धंग से आर्थिक छती पहुंचाया है जिसके चलते मजबूर होकर करकर उनको क्रिमिनल केस करना पड़ा मामला यह है कि इन लोगों ने 2017 में धोनी जी को अप्रोच किया राची में और बताया कि हम आपके नाम से क्रिकेट एकडेमिक खोलेंगे स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स खोलेंगे और इसमें जो ऐसो हम लोग आपको जो फ्रेंचाइजी फीस होता है यह सारा का सारा देंगे धोनी जी ने उनकी बातों पर विश्वास करके उन्हें जो है ऑथरिटी दे दिया लेकिन कुछ दिनों बाद ही उनकी नियत बदल गई और वो जो है न कोई जानकारी देते थे न कोई इनको पैसा देते थे एस पर एग्रिमेंट और सभी जगह जो है इनके नाम से खोल रहे थे MS Cricket Academy जब धोनी जी को पताया चला तो उन्होंने 15-8-2021 को अपना जो ऑथरिटी था उसको रिवोक कर लिया उसके बावजूद ये कम से कम हमारी जानकारी के नुसार 8-10 जगों पर इन्होंने MS धोनी के नाम पर एकडेमिक क्रिकेट एकडेमिक खोला जो है तो फिर हम लोगों ने इनको नोटीस भी बेजा नोटीस के बावजूद ये अपने जो गलत धंग से सुधर नहीं रहे थे और आर्थिक शती पहुचा रहे थे हमारे अनुमान के नुसार आज के तारिक में 15 करोड से उपर का जो है गलत धंग से आर्थिक नुकसान जो है धोनी जी को पहुचाया तो मजबूर हो गए हम लोगों को यहां के सक्षमने वाले डिस्टिक कोड पर राची में केस फाइल करना पड़ा जिसकी आज जो है तारिक थी आज जो है उनके उथराइज परसंद सीमान लोहानी जी ने आज सोलिमन एफरमिसन और ओद दिया है और अगली तारिक जो है य गया है अक्टूबर 2023 में किया गया है आज तारिक थी जिसमें की सीमान लोहानी जी ने आ करके नियालय के सामने जो है सुलिमन एफरमिसन और ओद दिया नियालय के द्वारा सर्टेन कोश्चन पूछा गया जिसका उन्होंने जवाब दिया अब अगली तारिक को जो है फिर केस की सारी जांकारी.